हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का वेदांत क्लासेस के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। चलिए फिजिक्स की क्लास में हम लोगों ने गति के नियम जो है वो वाला चैप्टर कंप्लीट कर लिया था हमारी पिछली क्लास में। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, बल के बारे में पढ़ेंगे कि बल क्या है, फोर्स क्या है। और देखो कि ये चैप्टर कहीं ना कहीं फिजिक्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चंस आते हैं, न्यूमेरिकल्स बनते हैं इससे, तो इसको बहुत ही अच्छे से और बहुत ही सरल तरीके से अपन जो है पढ़ेंगे। चलिए बल क्या है, जब मैंने आपको पहला चैप्टर पढ़ाया मात्रक राशियों वाला, मात्रक पद्धतियों वाला जो चैप्टर पढ़ाया, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि भौतिक राशियों में भी कौन सी सदिश है और अदिश है ना। तो सबसे पहली चीज़ तो कि बल जो है वो एक भौतिक राशि है और भौतिक राशि होने के साथ साथ ही ये एक सदिश राशि भी है। कैसी राशि है भाई? सदिश राशि है, क्योंकि बल किस दिशा में लगाया जा रहा है, कितना लगाया जा रहा है, तो कितना लगाया जा रहा है परिमाण भी हमें ज्ञात है, और किस दिशा में लगाया जा रहा है तो हमें दिशा भी मालूम है, तो इसका मतलब बल एक सदिश राशि है। समझ में ये बात? तो बल के बारे में पढ़ेंगे। अब बल के लिए देखो मैं कुछ एग्जाम्पल आपको बताती हूँ कि जैसे कोई लोहे की वस्तु है ना, देखो ध्यान से समझना सबसे पहले कि बल बल हमारे जीवन में भी बहुत उपयोगी है ना। जैसे आप सपोज कीजिए कोई वस्तु उठाते हैं, अभी मैंने ये पेन मेरे हाथ में पकड़ रखा है और इस पेन को लेके जब मैं बोर्ड पे लिखूंगी तो मेरे द्वारा भी यहाँ पर, यानी मेरे शरीर के द्वारा भी यहाँ पर एक बल लगाया जा रहा है। वो बल होता है पेशीय बल। क्या होता है? पेशीय बल। मुझे कोई भी वस्तु उठानी है, उस वस्तु को उठाने के लिए मैं अपनी मांसपेशियों के द्वारा एक बल लगाऊंगी, वो है पेशीय बल। जितने भी हमारे ग्रह हैं जो है सूर्य के चारों ओर चक्र लगा रहे हैं, तो वहां पर भी कोई एक बल काम कर रहा है, तो वहाँ मतलब कौन सा बल काम कर रहा है वो सब अभी अपन देखेंगे यहाँ पर। साथ ही साथ मैं बात करूँ कि आप किसी वस्तु को धक्का देकर एक जगह से दूसरी जगह खिसका रहे हैं, इसका मतलब वहाँ पर भी आप क्या कर रहे हैं, बल का उपयोग कर रहे हैं। तो बल के लिए एक चीज़ समझ में आनी चाहिए आपको कि सपोज कीजिए कि कोई वस्तु पड़ी है, अब वो वस्तु स्वयं से तो आगे जा नहीं रही है ना, उस वस्तु को वो वस्तु स्वयं चलकर कहीं अपना स्थान बदल नहीं रही है, आप उसको धक्का लगाकर उसकी जगह को चेंज कर रहे हैं। तो बल एक भौतिक राशि है जो किसी भी वस्तु की यांत्रिक स्थिति में क्या कर सकती है, परिवर्तन कर सकती है। यानी कि जैसे हमने जब पढ़ा था गति के नियम, तो वस्तुओं में होता है एक जड़त्व का गुण कि वस्तु जिस स्थिति में है उसी स्थिति में बनी रहना चाहती है। जैसे कि अगर वस्तु स्थिर अवस्था में है तो वो स्थिर अवस्था में ही बनी रहना चाहेगी, क्योंकि उसके अंदर जड़त्व का गुण पाया जाता है, और वो जब तक स्थिर अवस्था में बनी रहेगी जब तक आप उस पर कोई बाह्य बल नहीं लगा देते। कोई बाह्य बल लगाकर आप उसकी स्थिति में क्या ला सकते हो, परिवर्तन ला सकते हो। अगर गतिशील है कोई वस्तु तो उसे रोक सकते हो, और अगर स्थिर है तो उसको चला सकते हो। तो बल वह भौतिक राशि है जो किसी भी वस्तु की यांत्रिक स्थिति में परिवर्तन कर देती है, वही क्या कहलाता है? बल कहलाता है, फोर्स कहलाता है। और एक सदिश राशि है, इसलिए हम इसको एफ सदिश से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, चलो अब बल के लिए क्या-क्या होना आवश्यक है। बल के लिए आवश्यक होना है, बल के लिए तीन चीजें आपको मालूम होनी चाहिए कि बल, आरोपित बल का परिमाण कितना है, कितना बल लगा रहे हो आप, किसी वस्तु को धक्का लगा रहे हो उसको उस स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए, तो कितना मतलब आपने बल लगाया है, तो पहले तो उसका परिमाण ज्ञात होना चाहिए। फिर आरोपित बल की दिशा ज्ञात होनी चाहिए, चूंकि बल एक सदिश राशि है तो परिमाण के साथ दिशा भी ज्ञात होनी चाहिए कि बल किस दिशा में लगाया जा रहा है, और उस बिंदु की स्थिति का ज्ञान जिस पर बल लगा है। तो यहाँ पर तीन चीजें बल के लिए बहुत ही आवश्यक है। क्लियर हो गई है? चलिए अब किसी भी वस्तु पर कार्यरत व्यक्त बल को हम जो है, किसी भी वस्तु पर कार्यरत बल को व्यक्त करने के लिए हमें जिन तीन तथ्यों की जानकारी आवश्यक है वो तीन तथ्य आपने जान लिए। अब देखो कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, पहले उन एग्जाम्पल को देखकर और फिर उसके बाद में हम जो है बल के बारे में लिखना शुरू करेंगे। तो हमारे टॉपिक का नाम है बल या फोर्स, और ये फिजिक्स में हमारा तीसरा टॉपिक है बल या फोर्स। चलिए <coughs> बल या फोर्स की बात करूं तो सबसे पहले जैसे कि सपोज कीजिए कि एक चुंबक है, है ना, और ये जो चुंबक है, अभी चुंबक है, इस चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, सभी को पता है, एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल, ठीक है। तो यहाँ पर एस ध्रुव और ये एन ध्रुव। अब यहाँ पर आपने कोई लोहे की वस्तु रख रखी है, तो जैसे ही आप ये चुंबक इस लोहे की वस्तु के पास लेके जाएंगे, ये लोहे की वस्तु झटका मतलब एकदम से इस चुंबक से चिपक जाएगी, ठीक है। जो वस्तु है वो लोहे की है और चुंबक आप कि भाई जैसे ही इस लोहे की वस्तु के पास में लाओगे, ये लोहे की वस्तु इस चुंबक से चिपक जाएगी। ऐसा क्या हुआ, इन दोनों के बीच में ऐसा क्या कनेक्शन था कि ये लोहे की वस्तु जो है इससे चिपक गई है ना। तो यहाँ पर, पर यहाँ पर भी एक जो राशि काम कर रही है वो राशि क्या है, भौतिक राशि है, ठीक है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना कि ये दोनों ही वस्तुएं संपर्क में नहीं थी, है ना, इन दोनों के बीच में कोई संपर्क नहीं है, लेकिन एक बल के कारण ये लोहे की वस्तु इससे चिपक जाती है। दूसरी बात, अगर मैं बात करूं कि आप पृथ्वी है, अब यहाँ से आप किसी भी वस्तु को ऊपर उछालोगे, वो वस्तु ऊपर कुछ दूरी तक जाकर वापस नीचे ही आएगी। जैसे सपोज कीजिए मैं ये, मेरे हाथ में ये पेन है, पेन को मैं उछालूं, अभी तो मैं उछालूंगी नहीं क्योंकि मुझे इससे लिखना है ना, खराब हो गया तो फिर, तो इस पेन को मैं उछालूं तो कुछ देर बाद में ये वापस नीचे की ओर ही आएगा। यानी इस पृथ्वी के द्वारा भी प्रत्येक वस्तु पर कोई बल लगाकर प्रत्येक वस्तु को पृथ्वी अपनी ओर खींचती है ना, यानी इस पृथ्वी के द्वारा एक आकर्षण बल लगाया जाता है जिससे वस्तुएं जो है पृथ्वी की ओर नीचे ही आती है। हम पृथ्वी पर चल पा रहे, खड़े रह पा रहे पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, ठीक है। चुंबक लोहे की वस्तु को अपनी ओर खींच पा रहा है चुंबकीय बल के कारण। फिर एक बात करूं कि आपने देखा होगा कि जो इलेक्ट्रिसिटी वायर होते हैं ना, विद्युत के जो तार तार लाइन जो है ना, उन तार लाइनों के अंदर आप देखते हो कि जब आप उसके पास में से गुजरते हो तो एक आपको आवाज़ सुनाई देती है ना। वो आवाज़ क्या है कि इस तार के अंदर क्या हो रहा है, आवेश उत्पन्न हो रहा है ना। अब आवेश उत्पन्न हो रहा है तो इसके आसपास के एरिया पे भी क्या है, विद्युत का क्षेत्र है ना। इस तार के कुछ ही दूरी तक है ना, कुछ दूरी तक क्या होता है, विद्युत का क्षेत्र होता है ना। अब ऐसे में इस विद्युत क्षेत्र के पास से कोई आवेशित वस्तु जाएगी तो वो इस तार से चिपक सकती है। तो विद्युत लाइनें जो होती है ना, तार की लाइन जो होती है, उनके पास में से गुजरने के लिए मना किया जाता है कि भाई मान लो कि कोई भी मानव जो है वो इसके पास से जाएगा, भाई मानव रक्त क्या है, विद्युत का सुचालक है। तो अब यहाँ पर जब ये मानव इसके पास से गुजर रहा है और ऑलरेडी इस तार के नीचे यहाँ पे क्या है, विद्युत क्षेत्र है, तो जब ऐसा विद्युत क्षेत्र है तो ये क्या करेगी भाई, ये इस सुचालक वस्तु को अपनी ओर खींचेगी, अपनी ओर खींचेगी तो ये व्यक्ति इस तार से चिपक सकता है, यानी उसको करंट आ सकता है। तो तार से दूर चलने के लिए कहा जाता है। अब यहाँ पर देखो, क्या इस व्यक्ति और इस तार के बीच में कोई संपर्क था क्या? नहीं था। लेकिन इस तार में जो ये विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ, उस विद्युत क्षेत्र में एक बल लगाया और इस इस इंसान को अपनी ओर खींचा गया है ना, इस इंसान को अपनी ओर खींचने का प्रयास किया गया। तो यहाँ पर एक बल कार्य करा, वो करा विद्युत बल। कौन सा बल भाई? विद्युत बल, ठीक है। तो मैंने पहले उन बलों के एग्जाम्पल दिए हैं कि जिसके लिए ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, हम वस्तु की स्थिति में परिवर्तन ला सकते हैं, लेकिन उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो वस, दो वस्तुएं आपस में संपर्क में हो। जैसे यहाँ देखो, क्या ये लोहे का टुकड़ा इस चुंबक से पहले से संपर्क में था क्या? नहीं था ना। तो दो वस्तुएं संपर्क में हो तब भी बल काम कर सकता है, और दो वस्तुएं संपर्क में नहीं हो तब भी बल काम कर सकता है, ठीक है। तो चलिए कि यहाँ से बल का कॉन्सेप्ट तो आपको अच्छे से क्लियर हो ही गया होगा। अब जो मेन मेन चीज़ें हैं पहले बल की, वो हम लिख लेते हैं यहाँ पर कि बल क्या है, ठीक है, और बल की परिभाषा वगैरह हमने देख, बल क्या है, बल की परिभाषा देखेंगे, बल के जो तीन महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनके बारे में देखेंगे। और उससे भी पहले कि भाई हमने जब गति के नियम पढ़े तो हमने कहा कि गति का जो दूसरा नियम था, सेकेंड लॉ ऑफ मोशन, जो दूसरा नियम था, उस नियम के द्वारा जो है गति का क्या मतलब बल का जो है, बल को गणितीय रूप में परिभाषित कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो बल क्या है? बल या फोर्स, बल या फोर्स।
बल या फोर्स क्या है? चलो, तो बल एक ऐसी भौतिक राशि है जो किसी भी वस्तु की यांत्रिक स्थिति में परिवर्तन कर देती है। ये एक सदिश राशि है जिसे F सदिश से प्रदर्शित करते हैं। बल एक भौतिक राशि है, बल एक भौतिक राशि है जो किसी भी वस्तु की, किसी भी वस्तु की यांत्रिक स्थिति में, किसी भी वस्तु की यांत्रिक स्थिति में परिवर्तन, किसी भी वस्तु की यांत्रिक स्थिति में परिवर्तन कर देती है, किसी भी वस्तु की यांत्रिक स्थिति में परिवर्तन कर देती है। तो बल एक भौतिक राशि है जो किसी भी वस्तु की यांत्रिक स्थिति में परिवर्तन कर देती है। यह एक, यह एक सदिश राशि है, यह एक सदिश राशि है, यह एक सदिश राशि है जिसे से एफ सदिश से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, चलिए अब देखो कि अगर बात करें कि बल जो है तो किसी वस्तु पर कोई बल कार्य कर रहा है तो उसको किससे व्यक्त कर सकते हैं ना, तो किसी वस्तु पर, किसी वस्तु पर कार्यरत बल को, किसी वस्तु पर, किसी वस्तु पर कार्यरत बल, किसी वस्तु पर कार्यरत बल को व्यक्त करने के लिए, व्यक्त करने के लिए, व्यक्त करने के लिए तीन तथ्यों की, तीन तथ्यों की जानकारी आवश्यक है। देखो यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि किसी वस्तु पर कार्यरत बल को व्यक्त करने के लिए निम्न में से किस तथ्य की जानकारी होना आवश्यक है, और ये तीनों तथ्य आपको ऑप्शन में देकर लास्ट में एक ऑप्शन लिखा जा सकता है उपरोक्त सभी, या इनमें से एक देके भी आपसे पूछ सकता है, तीन कुछ अलग हो सकते हैं। तो आपको मालूम होना चाहिए कि किसी भी वस्तु पर जब कोई बल लग रहा है तो उसके लिए हमें कौन कौन से तीन तथ्य के जो है वो आवश्यक होते हैं ना। तो किसी वस्तु पर कार्यरत बल को व्यक्त करने के लिए तीन तथ्यों, तीन तथ्यों की जानकारी, तीन तथ्यों की जानकारी आवश्यक होती है। तीन तथ्यों की जानकारी आवश्यक होती है। पहला पहला तथ्य क्या था कि बल जो है वो किस दिशा में या बल का परिमाण क्या है ना, बल जो है किस दिशा में लगाया जा रहा है। दूसरा, बल, आरोपित बल का परिमाण क्या है, ठीक है, तो वस्तु पर आरोपित बल का परिमाण। सबसे पहले तो वस्तु पर वस्तु पर आरोपित बल का परिमाण, आरोपित बल का परिमाण। दूसरा कि वस्तु किस मतलब बल जो है किस दिशा में लगाया जा रहा है ना, तो आरोपित बल की दिशा, आरोपित बल की दिशा, आरोपित बल की दिशा। और तीसरे में बात करूं कि आरोपित बल की दिशा हो गई, इसके अलावा उस बिंदु की स्थिति का ज्ञान जिस पर बल लगा। भाई वस्तु जो है, सपोज कीजिए कि एक बॉक्स है, ये बॉक्स है ना, अब इस पे आप धक्का लगा रहे हो तो इस पे बल कहाँ से काम करेगा, बल इस पॉइंट पे काम करेगा भाई, तभी तो वस्तु यहाँ से इस जगह से खिसक कर आगे की ओर जाएगी। आप बल अगर इस तरफ से इस तरीके इस तरफ से लगा रहे हो ना, बल आप इस तरफ से लगा रहे हो तो वस्तु इधर से ही खिसकना प्रारंभ होगी। तो बल कहाँ लगा, इस पॉइंट पे लगा। बल कहाँ लगा, इस पॉइंट पे, मतलब जहां से वस्तु की, जिस बिंदु से वस्तु की स्थिति में परिवर्तन आना शुरू हो जाए, बल एक्चुअल में उसी बिंदु पे लग रहा है ना, तो उस बिंदु की स्थिति का ज्ञान भी जिस पर बल लग रहा है, उस बिंदु की, उस बिंदु की स्थिति का ज्ञान, उस बिंदु की स्थिति का ज्ञान जिस पर, जिस पर बल लग रहा है, उस बिंदु की स्थिति का ज्ञान जिस पर बल लग रहा है, ठीक है। तो ये तीन तथ्य ज्ञात होना बहुत ज़्यादा जरूरी है और ये लाइन इंपॉर्टेंट है भाई, इसको, इससे भी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं आगे कि ये तो बल के बारे में हमने जानकारी कर ली, ठीक है, और मैंने कुछ एग्जांपल आपको पहले ही बता दिया। अब बात करते हैं कि बल का मात्रक कैसे निकालते हैं ना। तो बल का मात्रक निकालने के लिए भाई अपन ने पहले ही देखा कि गणितीय रूप में बल को हम किस रूप में प्रदर्शित करते हैं कि बल बराबर किसी भी वस्तु का द्रव्यमान और उसमें उत्पन्न त्वरण का गुणनफल ही क्या कहलाता है, बल कहलाता है ना। तो उससे अपन इसका क्या निकाल सकते हैं, बल का मात्रक। चलो तो पहले मात्रक निकालेंगे हम। मात्रक किस में निकाल रहे हैं, सबसे पहले हम मात्रक निकालेंगे एमकेएस पद्धति में। किसमें निकालेंगे भाई, एमकेएस पद्धति में। अगर आपसे पूछा जाए कि बल का मात्रक क्या होता है, तो एमकेएस पद्धति में बल का मात्रक होता है न्यूटन। क्या होता है भाई, बल का मात्रक होता है न्यूटन, जिसे किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर से भी प्रदर्शित करते हैं। किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, मतलब न्यूटन का एक न्यूटन बराबर होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, एक ही चीज है। अब देखो कि अगर बात करें तो बल का गणितीय रूप सभी को पता है, बल का गणितीय रूप क्या था कि बल बराबर उस वस्तु के द्रव्यमान एवं त्वरण का गुणनफल, वही क्या होता है, बल होता है। तो जब इसकी ये फॉर्मूला हमारे पास में है, ये सूत्र हमारे पास में है, तो मैंने आपको बताया भी था कि अगर आपको सूत्र या फॉर्मूला याद है तो उससे भी आप जो है किसी भी राशि का मात्रक निकाल सकते हो। तो यहाँ देखो वस्तु का द्रव्यमान m बराबर क्या हो गया भाई, मास, और तो वस्तु का द्रव्यमान हम जो है एम के इस पद्धति में किसमें मापते हैं भाई, किलोग्राम में। तो ये लीजिए इसका आ गया किलोग्राम, ठीक है। और फिर बात करूं त्वरण, त्वरण क्या था, वेग बटे वेग में, मतलब किसी भी वस्तु के वेग में समय के साथ परिवर्तन है ना, तो वो क्या कहलाता है, त्वरण कहलाता है। तो यहाँ पर वे इसकी बात करें एक्सक्लीरेशन की, है ना, एक्सक्लीरेशन या त्वरण, ठीक है, एक्सक्लीरेशन या त्वरण, एक्सक्लीरेशन या त्वरण, ठीक है। इसकी बात करें तो ये था क्या भाई, वेग बटे हुए समय। क्या था भाई, वेग बटे हुए समय। तो वेग को किसमें मापोगे भाई, मीटर में। और समय की बात करें, देखो यहाँ पर वेग का क्या आ गया, मीटर, और ये समय है, ठीक है। <coughs> त्वरण बराबर, त्वरण बराबर क्या था या त्वरण में क्या था, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। डायरेक्टली लिख लेते हैं हम लोग, त्वरण वेग बटे समय होता है और त्वरण का मात्रक ही डायरेक्ट लिख लेते हैं, ठीक है। तो त्वरण का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड। क्या होता है भाई, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। द्रव्यमान, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम और त्वरण, त्वरण का मात्रक जो कि हम पहले निकाल चुके हैं मीटर, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ पर देखो कि अगर आपसे पूछे कि बल का क्या आया, तो देखो बल का सीधा सीधा निकल कर आया किलोग्राम, और इसको भाई मल्टीपल इंटू कर रहे हैं हम, तो किलोग्राम इंटू मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, तो मैं इसको इस तरीके से भी लिख सकती हूँ, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। क्लियर है ये बात? चलिए तो यहाँ ऐसे इस तरीके से सूत्र या फॉर्मूला से भी हम क्या निकाल सकते हैं, मात्रक निकाल सकते हैं। अब ये हमने निकाला एमकेएस पद्धति में, किसमें निकाला भाई, एमकेएस पद्धति क्या थी, जिसमें लंबाई का मात्रक एमकेएस में मीटर होता है, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम होता है और समय का सेकंड होता है। अब बात करें सीजीएस पद्धति में, सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक क्या होगा, तो सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक होता है डाइन। क्या होता है भाई, डाइन। चलिए सीजीएस पद्धति में बात करें तो सीजीएस पद्धति में, सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक, सीजीएस पद्धति में मात्रक की बात करें तो होता है डाइन, ठीक है। अब ये जो डाइन है, ये डाइन है क्या, डाइन क्या है, है ना। सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक डाइन होता है। और अगर मैं पूछूं कि, अगर मैं कहूं कि एक न्यूटन बराबर, एक न्यूटन बराबर ten to the power five यानी दस की घात पाँच डाइन होता है। अब ये दस की घात पाँच डाइन कैसे होता है, ध्यान से समझना कि जैसे मैंने वहां पर अभी ये जो एक न्यूटन हमने देखा, एक न्यूटन किसके बराबर था भाई, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड के बराबर था, समझ में आई बात? किलोग्राम को आप कैसे लिखोगे? हज़ार से, ठीक है। और जो ये मीटर है, अब ये मीटर है, मीटर को हम लिख लेंगे सौ में, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो है ये हज़ार है, इसको क्या मैं ऐसे लिख सकती हूँ टेन टू दी पावर तीन, ठीक है। और ये जो सौ है इसको मैं लिख सकती हूँ टेन टू दी पावर टू, ठीक है। अब इन दोनों को अगर आप मल्टीपल करोगे तो क्या आएगा, ten to the power five, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर एक न्यूटन किसके बराबर है, दस की घात, मतलब जो है दस की घात किसके, दस की घात पाँच। अच्छा समय का भी था तो ध्यान रखना, जब ये किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है तो जब हम इसको ऊपर लेके जाते हैं तो घात क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है। घात क्या हो जाएगी भाई, माइनस में परिवर्तन हो जाएगी, ठीक है। अब चलो इसको करें हम, तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं किलोग्राम यानी हज़ार, ठीक है। मीटर की अगर मैं बात करूँ, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं तो ये सौ सेंटीमीटर। अब समय जो है भाई साठ से साठ को मल्टीपल कर लो आप, सेकंड स्क्वायर माइनस स्क्वायर लिखा हुआ है, तो वैसे भी जब आप करोगे तो इसके तीन जीरो, इसके दो zero, ten to the power, भाई इसको पहले सौ से सौ कर दो, ग्राम में बदलोगे इसलिए, तो वही है कि ten to the power five आ जाएगा आपका, ठीक है। चलिए ज़्यादा उलझने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि हम लोग काफ़ी कुछ तो समझे हुए ही हैं। चलो आगे बात करें तो किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो गया है यहाँ पे। अब बात करते हैं कि सीजीएस में आपने पता कर लिया, एमकेएस में पता कर लिया, एमकेएस में बल का मात्रक न्यूटन होता है, सीजीएस में बल का मात्रक टेन टू the power five यानी दस की घात पाँच डाइन होता है। अब बात करते हैं कि एफपीएस में क्या होता है ना, एफपीएस में बात करूं तो एफपीएस में होता है पाउंडल, क्या होता है भाई, पाउंडल, ठीक है। तो एफपीएस पद्धति में, एफपीएस पद्धति में बल का मात्रक पाउंडल होता है। एफपीएस पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है भाई, पाउंडल होता है, ठीक है। और एक पाउंडल किसके बराबर होता है, तो एक पाउंडल, ये याद रखना भाई, एक न्यूटन किसके बराबर होता है, एक डाइन किसके बराबर होता है ना, तो एक पाउंडल बराबर तेरह आठ सौ पच्चीस पॉइंट सात न्यूटन, ठीक है। यानी इतने न्यूटन के बराबर एक पाउंडल होता है, और ये हमें अच्छे से याद रखना है। या ऐसे कह दो कि एक किलोग्राम, एक किलोग्राम में कितने न्यूटन होते हैं, तो 9.8 न्यूटन होते हैं एक किलोग्राम में। कितने भाई, 9.8 न्यूटन होते हैं एक किलोग्राम में। क्लियर हो गई ये बात। चलिए अब बात करें कि जहां पर मैंने आपको मात्रक सिखाए थे, सूत्र से मात्रक निकालना, साथ ही साथ मैंने आपको कहा कि वीमा भी निकाल सकते हैं। तो वीमा कैसे निकालोगे, है ना। वीमा निकालने के लिए कि भाई आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, तो फॉर्मूला के हिसाब से मात्रक क्या था, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है, प्रति सेकंड स्क्वायर है। अब जब इस सेकंड को आप ऊपर ले जाओगे, सेकंड को भी जब आप ऊपर ले जाते हो तो घात किस में हो जाती है भाई, माइनस में हो जाती है। घात किस में हो जाती है, माइनस में। अब वीमा निकालने के लिए हमें लंबाई, सॉरी हमें द्रव्यमान, लंबाई और समय, है ना, ये देखना होता है। यहाँ देखो द्रव्यमान की, द्रव्यमान देखें तो द्रव्यमान क्या लिखा हुआ है भाई, किलोग्राम में लिखा हुआ है, इसके ऊपर कोई घात नहीं लगी हुई है, इसका मतलब द्रव्यमान क्या, द्रव्यमान की घात क्या आ जाएगी, एक आ जाएगी, ठीक है। मीटर लिखा हुआ है, मीटर यानी लंबाई मीटर में है, लेकिन इसके ऊपर भी कोई घात नहीं है, तो यहाँ लंबाई भी क्या आ जाएगी, एक आ जाएगी, लंबाई की घात क्या आ जाएगी, एक। लेकिन समय में देखो सेकंड में लिखा हुआ है माइनस टू, तो यहाँ पर समय की घात क्या आ गई, माइनस टू। तो इस तरीके से बल की बीमा भी हमने निकाल ली है। तो बल का मात्रक एम के एस में क्या, फिर से एक बार रिवाइज कर लीजिए, यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। बल का मात्रक एम के एस पद्धति में न्यूटन होता है, न्यूटन किसके बराबर होगा, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। और ये किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड इसको लाए कहाँ से हम, ये द्रव्यमान इंटू द्रव्यमान का मात्रक रखा हमने, त्वरण का मात्रक रखा, और उसी से हम क्या लेके आए, ये बल का एक मात्रक न्यूटन लेके आए, ठीक है। फिर बात करें सी जी एस पद्धति में डाइन होता है, बल का मात्रक एक न्यूटन किसके बराबर होता है, दस की घात पाँच डाइन के बराबर होता है। एफ पी एस पद्धति में पाउंडल होता है, पाउंडल एक की कितना होता है कि तेरह आठ सौ पच्चीस पॉइंट सात जो है न्यूटन एक पाउंडल होता है, और एक किलोग्राम में नौ पॉइंट आठ न्यूटन पाउंडल होते हैं, ठीक है, सॉरी मतलब एक किलोग्राम में नौ पॉइंट आठ न्यूटन होते हैं। फिर उसके बाद में हमने देखी कि इसकी बीमा कैसे निकालते हैं। चले आगे, चलो अब बात करते हैं सीधा सा सिंपल सा कॉन्सेप्ट बल के प्रकार। बल के प्रकार पे भी काफी क्वेश्चन बनते हैं। अब देखो मैंने दो स्थिति आपको बताई थी कि जब भी किसी वस्तु पर बल लगता है तो ज़रूरी नहीं है कि वो वस्तु वो वस्तु मतलब मतलब जब दो वस्तुओं पे बल लग रहा है या किसी भी वस्तु पे बल लग रहा है तो बल लगाने वाला कारक जो है उसके संपर्क में हो, ऐसा कोई ज़रूर नहीं है ना। अगर ऐसा बल जो वस्तु को बिना संपर्क में आए हुए भी वस्तु पर लगता है तो वो तो कहलाता है असंपर्क बल, और एक ऐसा बल जो वस्तु के संपर्क में आने पर उस पर लगता है वो कहलाता है संपर्क बल, ठीक है। तो पहले तो हम देखते हैं बल को कि भाई असंपर्क बल कौन सा है और संपर्क बल कौन कौन से हैं, उसके बाद में उन सबकी हम चर्चा करेंगे। तो बल के प्रकार या टाइप्स ऑफ टाइप्स ऑफ <coughs> बल के प्रकार या टाइप्स ऑफ फोर्स। चलिए इसमें देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं बल के प्रकार में। सबसे पहले हम लेते हैं संपर्क बल। संपर्क बल, संपर्क, हाँ सबसे पहले हम लेते हैं असंपर्क बल, क्योंकि छोटा है, असंपर्क बल के, के एग्जाम्पल भी कुछ ही है। तो असंपर्क बल, असंपर्क बल कौन सा भाई, कि जो वस्तु के संपर्क में आए बिना ही उस पर लगता है। तो ऐसा बल, ऐसा बल, ऐसा बल जो वस्तु के, ऐसा बल जो वस्तु के संपर्क में, ऐसा बल जो वस्तु के संपर्क में आए बिना ही, आए बिना ही, ऐसा बल जो वस्तु के संपर्क में आए बिना आए बिना ही वस्तु पर लगता है, आए बिना ही वस्तु पर लगता है, आए बिना ही वस्तु पर लगता है। वही बल क्या कहलाता है भाई? वो बल कहलाता है असंपर्क बल, ठीक है। यहाँ पर वस्तु और बल दोनों संपर्क में नहीं है, फिर भी वस्तु पर एक बल लगता है, वो कहलाता है असंपर्क बल। और अभी जस्ट पहले ही जब अपन ने बल के लिए एग्जाम्पल देखे, जैसे चुंबकीय बल, जहाँ पर लोहे की वस्तु कभी भी चुंबक के संपर्क में नहीं होती है तो वहाँ पर जो बल काम कर रहा है वो चुंबकीय बल है। जैसे मैंने बताया विद्युत बल, विद्युत बल भी कहीं पे भी वस्तु संपर्क में नहीं होती है, विद्युत बल हो गया। लाइक जैसे मैंने बताया गुरुत्वाकर्षण बल, पृथ्वी द्वारा लगाया गया गुरुत्वाकर्षण बल, जहां पर वस्तुएं पृथ्वी से बिल्कुल टच में नहीं होती है, संपर्क में नहीं होती, लेकिन फिर भी एक बल लगता है, वो है गुरुत्वाकर्षण बल। तो असंपर्क बल के में कौन कौन से आ गए? लाइक एग्जाम्पल अगर हम लिखे असंपर्क बल के, तो जैसे जैसे चुंबकीय बल, जैसे चुंबकीय बल, विद्युत बल, चुंबकीय बल, विद्युत बल और साथ ही साथ में गुरुत्वाकर्षण बल, ग्रेविटेशन फोर्स, गुरुत्वाकर्षण बल, ठीक है। चुंबकीय बल, मैग्नेटिक फोर्स, विद्युत बल, इलेक्ट्रिक फोर्स और गुरुत्वाकर्षण बल यानी ग्रेविटेशन फोर्स, ठीक है। तो इन तीनों के द्वारा भाई इसमें तीनों कहीं पे भी वस्तु संपर्क में नहीं होती है और फिर भी वस्तु पर बल लगता है। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट टाइप आता है संपर्क बल का। अब संपर्क बल नाम से ही पता चल रहा है कि जब बल वस्तु के संपर्क में रहकर उस पर लगता है तो ऐसा बल संपर्क बल कहलाता है। इस संपर्क बल को हम कहते हैं कनेक्टेड फोर्स और असंपर्क बल को हम कहते हैं अनकनेक्टेड फोर्स, ठीक है। तो संपर्क बल क्या है कि ऐसा बल, ऐसा बल, ऐसा बल जो वस्तु के, ऐसा बल जो वस्तु के संपर्क में रहकर, ऐसा बल जो वस्तु के संपर्क में रहकर वस्तु पर लगता है, वस्तु पर लगता है, संपर्क बल कहलाता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल दूं कि हम जब किसी वस्तु को उठाते हैं तो हम वस्तु के पास पहले जाएंगे और फिर हमारा पेशीय बल लगाएंगे। पहले हम वस्तु को अपने संपर्क में लेंगे और उसके बाद हम उस पर बल लगाएंगे, हमारी पेशियों से उसको उठाते हैं ना, तो पेशीय बल जो है वो संपर्क बल का उदाहरण है। घर्षण बल देख लो कि हम फर्श पे चल पा रहे हैं तो हमारे पैर जो है फर्श को टच कर रहे हैं ना, या गाड़ियाँ भी फर्श पे चल पा रही है तो गाड़ियाँ पे भी भाई जो गाड़ियाँ आए गाड़ियों के टायर जो है वो फर्श पे टच कर रहे हैं। तो यहाँ पर पेशीय बल, घर्षण बल, ये सब क्या हो गए, ये हो गए आपके संपर्क बल, ठीक है। तो जैसे संपर्क बल के एग्जाम्पल, जैसे पेशीय बल, जैसे पेशीय बल, दूसरा घर्षण बल, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर कि सबसे पहले तो हमने देखा नॉर्मली कि बल जो है, बल कितने प्रकार के हो सकते हैं, दो प्रकार के, मोटे मोटे तौर पे दो प्रकार के, संपर्क और असंपर्क बल, ठीक है। फिर उनके एग्जाम्पल देखें कि कौन से संपर्क बल में आते हैं और कौन से असंपर्क बल में आते हैं। अब जो अपन ने यहाँ पर देखा है, सबसे पहले हम बात करेंगे संपर्क बल, और संपर्क बल में हमने जो ये दो एग्जाम्पल लिखे हैं, एक पेशीय बल और एक घर्षण बल, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसमें घर्षण बल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा क्वेश्चंस वहीं पे बनते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं हम कि पेशीय बल क्या है। तो मांसपेशियों के द्वारा लगने वाला बल पेशीय बल है ना, तो मांसपेशियों के द्वारा लगने वाला बल पेशीय बल होता है। मांसपेशियों मांसपेशियों द्वारा लगने वाला बल, मांसपेशियों द्वारा लगने वाला बल वो कहलाता है भाई पेशीय बल, या हम कह सकते हैं ये बल मांसपेशियां लगाती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट आता है घर्षण बल। अब सबसे पहले घर्षण बल को समझना कि फ्रिक्शन क्या होता है, घर्षण क्या होता है, फिर ही बात करेंगे कि फ्रिक्शन फोर्स या घर्षण बल किसे कहते हैं। देखो, जब दो दो वस्तुएं या दो सतह संपर्क में रहकर गति करती है तो उनके संपर्क स्थान पर गति के विपरीत दिशा में एक घर्षण बल लगता है, ठीक है। संपर्क बिंदु से घर्षण बल लगेगा और वही बल क्या कहलाता है, घर्षण बल। सपोज करना कैसे कि एग्जाम्पल दूं कि यहाँ पर इस सतह पर एक लोहे का बॉक्स पड़ा है, ठीक है। अब ये जो लोहे का बॉक्स है ये खुद से तो खिसक कर आगे जा नहीं सकता है ना। अब यहाँ पर आप इसको धक्का लगा के खिसकाओगे ना, तो धक्का लगा के खिसकाओगे। पहले एक चीज़ देखो, यहाँ पर इस बॉक्स की ये सतह और ये जो नीचे का फर्श है, ये दोनों सतह आपस में क्या है, संपर्क में है। तो घर्षण बल में सबसे पहली शर्त कि दो वस्तुएं आपस में संपर्क में हो, ठीक है, या दो सतह आपस में संपर्क में रहकर गति करे। अब जब आप इस पर धक्का लगाओगे, इस पर बल लगाओगे, तो यहाँ से ये वस्तु गति करेगी इस तरफ की ओर, है ना। तो जब ये गति कर रही है ना, तो इसकी गति का विरोध करने के लिए इसकी विपरीत दिशा में एक और बल कार्य करता है, और कहा इनके संपर्क बिंदु में। देखो अब ये वस्तु यहाँ से इस पहले इस बिंदु से खिसकना प्रारंभ करेगी, तो गति तो करेगी इस दिशा में, गति तो इस आगे की दिशा में गति करेगी, लेकिन इस पर एक इसकी गति का विरोध करने के लिए एक बल कार्य करेगा यहाँ पर इस बिंदु पर, वो बल ही क्या है, घर्षण बल है। क्या है, घर्षण बल है, ठीक है। तो यानी दो वस्तुओं के संपर्क में और उनके जहाँ वो वस्तुएं गति करती है उसके संपर्क बिंदु पर गति की विपरीत दिशा में, हमेशा ये वर्ड याद रखना, घर्षण बल के लिए ये कीवर्ड आपको याद रखना है, विपरीत दिशा में। विपरीत दिशा में जो है एक बल कार्य करता है और वो क्या है, घर्षण बल है। ठीक है, अब ध्यान से समझना इस घर्षण बल का और, और कैसे एग्जाम्पल कि हम फर्श पे चल पा रहे हैं। अब देखो फर्श पे हम जब चलते हैं तो हम पैरों को आगे की ओर रखते हैं, यानी हमारे पैर गति कर रहे हैं आगे की ओर, तो यहाँ घर्षण बल कहाँ लगेगा, हमारे पैर के पीछे, यानी इसके विपरीत दिशा में घर्षण बल लगेगा। और अगर ये घर्षण, देखो घर्षण एक, एक, एक चीज़ कहूँ तो घर्षण एक आवश्यक बुराई भी है और आवश्यक भी है। देखो घर्षण के लिए कहा जाता है कि घर्षण एक आवश्यक बुराई है, आवश्यक बुराई है। ठीक है, बुराई क्यों है वो अभी बताएंगे और आवश्यक क्यों है वो भी मैं बताऊंगी। जैसे अगर मान लो कि कोई, आपने देखा होगा कि अगर फर्श पे पानी गिरा है तो वहां पर आप प्रॉपर रूप से नहीं चल पाते, वहां से फिसलने का डर रहता है, क्योंकि जितनी चिकनी सतह होगी घर्षण बल उतना ही कम होगा, और घर्षण बल के कारण ही आप क्या कर पा रहे हो, अच्छे से स्टेबल होकर चल पा रहे हो। और अगर घर्षण कम हो गया तो आप अच्छे से स्टेबल नहीं हो पाओगे, यानी कि आप जब गति कर रहे थे तो आपकी विपरीत दिशा में जो ये बल कार्य कर रहा था वो बल अगर कम कार्य करेगा तो इसका मतलब आपकी स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो जब चिकनी सतह पे हम चलते हैं हमारी स्पीड तेज होती है, घर्षण बल कम होता है, तो उस दौरान फिसलने का डर भी होता है और फिसल ही जाते हैं ना। तो दूसरी चीज़ की ये कि घर्षण बल कम नहीं होना चाहिए, घर्षण बल अधिक है तो कोई भी चीज़ जो है, जैसे कि अभी ये बॉक्स है बहुत भारी है ना, इसको आपने पहले कुछ बल लगाकर खिसकाने का प्रयास किया, लेकिन यहाँ पर घर्षण बल अधिक होने के कारण ये बॉक्स आगे नहीं जा रहा है। घर्षण बल अगर सामान्य है तो चीज़ें गति कर सकती है, लेकिन घर्षण बल कम है तो चीज़ें गति, वस्तुएं गति तेज करेगी, घर्षण बल अधिक है तो वस्तु की गति क्या होगी, कम होगी। ठीक है, तो घर्षण बल जरूरी भी है। एक चीज और, घर्षण को कम किया जा सकता है, बढ़ाया जा सकता है, लेकिन घर्षण को कभी भी शून्य नहीं किया जा सकता। ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा कि घर्षण को कभी भी शून्य नहीं किया जा सकता है, उसको बढ़ाया जा सकता है या घटाया जा सकता है। हम लोग मशीनों में छोटे-छोटे वॉल बियरिंग डालते हैं, छोटी-छोटी बॉल जैसी संरचनाएं डालते हैं ना, बॉल डालते हैं छोटे-छोटे, ताकि मशीन क्या करे, थोड़ी उसमें घर्षण कम हो और मशीन जो है थोड़ी स्पीड से चले। तो मशीनों के अंदर घर्षण को कम करने के लिए हम वो बॉल बियरिंग लगाते हैं ताकि मशीनें जो है वो अच्छी स्पीड से चले। एक चीज़ और कि अब देखो ये बॉक्स था, इसको जब आपने खिसकाया मतलब आप बल लगा रहे हो और यहाँ घर्षण बल भी काम कर रहा है। दूसरा एक काम क्या कर सकते हो, अगर इस बॉक्स के नीचे आप टायर लगा दो, टायर या पहिए लगा दो और अब इसको खींचो, तो यहाँ पर इन टायर और पहियों के कारण क्या हो जाता है, घर्षण बल कम हो जाता है और ये वस्तु आसानी से गति कर पाती है। इसको भी अपन आगे देखेंगे। जो घर्षण बल के प्रकार है, जैसे सर्पी घर्षण होता है, लोटनी घर्षण होता है, है ना, गतिज घर्षण होता है, स्थितिक घर्षण होता है, वो सब अभी आगे देखेंगे। फिलहाल आपने घर्षण बल को समझ लिया होगा कि दो वस्तुएं संपर्क में रहती है और दोनों वस्तुओं के अंदर जो गति हो रही है तो उस गति की विपरीत दिशा में एक बल कार्य करेगा और वही क्या कहलाएगा, घर्षण बल, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं घर्षण बल के लिए कि जब दो वस्तुएं या सतह, जब दो वस्तुएं या सतह आपस में आपस में संपर्क में रहकर संपर्क में रहकर रहकर गति करती है, रहकर गति करती है, ठीक है। जब दो वस्तुएं या सतह आपस में संपर्क में रहकर गति करती है तो उनके संपर्क बिंदु, तो के संपर्क बिंदु, ठीक है, तो उनके संपर्क बिंदु पे, ये भी कीवर्ड आपको याद रखना है कि उनके संपर्क बिंदु पर है ना, गति की संपर्क बिंदु पर गति की गति की विपरीत दिशा में, गति की विपरीत दिशा में, ठीक है, जब दो वस्तुएं या सतह आपस में संपर्क में रहकर गति करती है तो उनके संपर्क बिंदु पर गति की विपरीत दिशा में घर्षण बल घर्षण बल लगता है। कौन सा बल लगता है भाई? घर्षण बल लगता है, ठीक है। चलिए, विपरीत दिशा, संपर्क बिंदु, ये दो कीवर्ड आपको याद रखना है, ठीक है। चलो अब आगे बात करते हैं कि अगर सतह को चिकनी करके हम घर्षण को कम कर सकते हैं, लेकिन घर्षण को कभी भी शून्य नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पर देखो, और एक चीज और, अगर घर्षण नहीं होता तो हम फर्श पे चल ही नहीं पाते, तो घर्षण आवश्यक भी है, ठीक है। और इसको बुराई इसलिए कहा गया है कि बहुत जहाँ पर घर्षण अधिक हो जाता है वहाँ वस्तुएं गति ही नहीं कर पाती है, तो एक बुराई भी है, बट आवश्यक भी है कि अगर नहीं होता तो हम फिसल जाते, हम फर्श पे चल ही नहीं पाते, ठीक है, तो आवश्यक भी है। चलिए नेक्स्ट देखो यहाँ पे कि सतह को चिकनी करके क्या लिख सकते हैं हम कि सतह को सतह को चिकनी बनाकर, सतह को चिकनी बनाकर घर्षण बल को, सतह को चिकनी बनाकर घर्षण बल को कम किया कम किया जा सकता है। सतह को चिकनी बनाकर घर्षण बल को कम किया जा सकता है। सतह को चिकनी बनाकर घर्षण बल को कम किया जा सकता है, किंतु किंतु घर्षण बल को घर्षण बल को शून्य नहीं किया जा सकता। घर्षण बल को शून्य नहीं किया जा सकता है। घर्षण बल को शून्य नहीं किया जा सकता है। क्लियर हो गई बात? चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आगे देखो कि ये तो घर्षण बल का हो गया कि भाई घर्षण बल को आप और घर्षण बल के लिए एक डायग्राम आप ये बना लेंगे ताकि जब चीज़ें आप पढ़ें तो आपको इजीली समझ में भी आए कि ये वस्तु है, इस पर बल जो है इस ओर लगाया जा रहा है, बल किधर लगाया जा रहा है, बल आप इस तरफ से लगा रहे हो इस वस्तु पर, तो वस्तु इधर गति करनी चाहिए, किधर, इधर गति करनी चाहिए। तो यहाँ पर ये जो संपर्क बिंदु है यहीं पर कौन सा बल काम करेगा भाई, घर्षण बल काम करेगा, ठीक है, घर्षण बल यहाँ पर काम करेगा, यानी कि इस वस्तु को आगे खिसकने से रोकने का काम किसका होगा, घर्षण बल का। बल आपने अगर मान लो ये लगाया गया बल घर्षण बल से ज़्यादा है, लगाया गया बल घर्षण बल से ज़्यादा है, तो घर्षण बल का मान कम हो जाएगा और वस्तु आगे की ओर गति कर जाएगी। एक चीज़ थोड़ा छोटा सा करेक्शन यहाँ पे आप कर लेना, जो अपन ने एक एग्जाम्पल यहाँ देखा था। चलो चलिए ठीक है, तो यहाँ पर कि भाई ये जो बल आप लगा रहे हो, अगर ये बल कम है तो घर्षण बल अधिक रहेगा और वस्तु आगे गति नहीं करेगी, और अगर आप द्वारा लगाया गया बल बहुत ज़्यादा है, घर्षण बल से भी मान उसका ज़्यादा है, तो फिर घर्षण बल का मान कम हो जाएगा और ऐसी स्थिति में वस्तु जो है आगे गति कर जाएगी। ये है घर्षण बल किसी भी वस्तु को गति करवाने के लिए। और ऐसी वस्तु को गति कराने के लिए जो वस्तुएं जो है आपस में संपर्क में होती है, या दो सतहों पर कोई भी वस्तु जो है, एक सतह पर कोई वस्तु जो है वो संपर्क में होती है। तो घर्षण या फ्रिक्शन आवश्यक बुराई भी है, ये लाइन हमको नोट डाल के लिखनी है। घर्षण या फ्रिक्शन, घर्षण या फ्रिक्शन, घर्षण या फ्रिक्शन एक आवश्यक बुराई भी है, एक आवश्यक बुराई भी है। घर्षण या फ्रिक्शन एक आवश्यक बुराई भी है। आवश्यक क्यों है वो मैंने आपको बता दिया, अगर आवश्यक नहीं है तो हम चल नहीं पाएंगे, ठीक है। और बुराई इसलिए है कि अगर घर्षण मान कम हो तो वस्तुएं फिसल जाती है, मतलब हम भी फिसल सकते हैं फर्श पे, ठीक है। चलो अब बात करते हैं कि जैसे सपोज एग्जाम्पल देना है एक, है ना, एक एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ कि सपोज कीजिए कि ये एक लोहे का बहुत बड़ा बॉक्स है। अब आप बल लगा रहे हो इस तरफ से और इसकी दिशा मतलब गति करने की दिशा इधर ही होगी, है ना, तो यहाँ पर इस गति के विपरीत दिशा में यहाँ पर एक बल काम करेगा, क्योंकि ये संपर्क बिंदु है, यहाँ पर एक बल काम करेगा, कौन सा बल, वही घर्षण बल। अब देखो पहली स्थिति क्या थी, पहली कंडीशन थी कि आपने इस पर थोड़ा बल लगाया, पर उस समय घर्षण बल का मान ज़्यादा था। पहले आपने जो बल लगाया, आपके द्वारा लगाया गया बल का मान कम था और इधर घर्षण बल का मान ज़्यादा था, तो यहाँ से ये वस्तु खिसकेगी ही नहीं, इसकी स्थिति में परिवर्तन होगा ही नहीं। दूसरी कंडीशन में क्या हुआ कि सपोज करते हैं कि अब इस बॉक्स को दो लोग मिलकर धक्का लगा रहे हैं। कितने लोग? दो लोग मिलकर इस पर धक्का लगा रहे हैं। तो यहाँ पर बल क्या हो गया भाई, बल बढ़ गया है ना। तो यहाँ पर अब लगाए गए बल का मान क्या हो गया, ज़्यादा। पहले एक ही व्यक्ति इसको धक्का लगा रहा था, उसके बल से जो है ये वस्तु आगे खिसकी ही नहीं। क्यों नहीं खिसकी? क्योंकि जो उसने लगाया उस बल का मान इस घर्षण बल के मान से क्या था, कम था, तो वस्तु आगे खिसकी नहीं। दूसरी कंडीशन में क्या हुआ कि यहाँ दो लोग मिलकर अब इस वस्तु को खिसकाने का प्रयास कर रहे हैं, यानी कि बल ऐसे देखा जाए तो दो लोग लगा रहे तो बल डबल हो गया। या जैसे ही इस बल का मान बढ़ा तो यहाँ पर जो एक घर्षण बल काम करता, यहाँ पर जो घर्षण बल काम करता इस वस्तु की गति के विरोध, गति का विरोध करता, ठीक है, वो घर्षण बल का मान क्या हो गया, कम हो गया। अब यहाँ पर ये घर्षण बल का मान क्या हो गया भाई, कम हो गया। अब बार बार मैं घर्षण बल नहीं लिखूं, जहाँ मैं एफ आर लिखूं समझ जाना फ्रिक्शन बल की बात हो रही है, ठीक है। ये फ्रिक्शन मान क्या हो गया, कम हो गया। ये फ्रिक्शन फोर्स जैसे ही कम हुआ वस्तु आगे गति कर गई, ठीक है। अब इससे भी आसान तरीका क्या था, अगर इस बॉक्स के नीचे हम दो पहिए लगा लेते तो दो पहिए लगाने से क्या होता, तो पहिए लगाने से ये होता कि यहाँ पर घर्षण बल का मान और भी कम हो जाता, फ्रिक्शन फोर्स और भी कम हो जाता और वस्तु इजीली क्या कर जाती, गति कर जाती। तो वस्तु को जब हम किसी चीज़ को मतलब लोटनी गति करवाते हैं, लुढ़काते हैं, तो उससे वस्तु क्या हो जाती है, स्पीडली गति करते हैं ना। तो किसी चीज़ को एक तो खिसका कर आगे खिसकाना और एक पहिए लगाकर उसको लेके जाना, दोनों में से ईजी क्या है, पहिए लगाकर ईजी लेके जाना, ठीक है। आपने देखा होगा कि जब हम हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं कि जो हमारे पूर्वज थे, जो बंदर प्रजाति जैसे थे, और उन्होंने मानव का विकास जब शुरू हुआ तो मानव विकास के इतिहास में हमने देखा कि जैसे जैसे मानव ने पहिए का आविष्कार शुरू किया, अब ये पहिए का आविष्कार उस समय उसने ये सोचकर नहीं शुरू किया कि भाई जो है हम फर्श से लगने वाले घर्षण बल को कम कर सकते हैं। उस समय इतना दिमाग भी मतलब नहीं सोचा गया था, लेकिन साइंस वहीं से शुरू हो गई कि भाई उन्होंने पहिए का आविष्कार किया इसलिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वस्तुओं को मतलब एक ज़्यादा से ज़्यादा वस्तुओं को जो है हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचा सकते हैं। बट उस समय ये कहीं दिमाग में नहीं आया कि इससे घर्षण बल भी कम हो रहा है। लेकिन जब साइंस में इस चीज़ को देखा गया कि अगर आप किसी भी गोलाकार वस्तु से, गोलाकार वस्तु की हम बात करें जिससे क्या हो सकती है कि गोलाकार वस्तु क्या होती है, लुढ़कती है, तो लुढ़कने से फर्श का घर्षण बल क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो ऐसे हम वस्तु को इजीली कैरी कर सकते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर इस वस्तु को, इस बॉक्स को गति कराने के लिए हमने ये पहिए काम में लिए है ना। तो अब एक चीज़ ध्यान रखना, जब आप इस वस्तु को गति करवाने के लिए सिर्फ खिसका रहे थे, तो ये, और इसके खिसकाने पर अगर ये वस्तु गति कर रही है तो ये तो कहलाता है सर्पी घर्षण। क्या कहलाता है? सर्पी घर्षण। यानी आपने इस वस्तु को रेंग कर ही, मतलब ये वस्तु रेंग रही है ना, मतलब फर्श के टच में, और खिसका कर आप उसको आगे कर रहे हो, तो ये तो कहलाता है सर्पी घर्षण। क्या कहलाता है? सर्पी घर्षण, ठीक है। और जब आप इसको पहिए से, पहिए से लगाकर और फिर आगे इसका स्थान चेंज कर रहे हो, यानी इसको लुढ़का कर कर रहे हो, तो ये कहलाता है लोटनी घर्षण। क्या कहलाता है? लोटनी घर्षण। यानी किसी भी वस्तु के, किसी भी वस्तु की स्थिति में जब आप परिवर्तन करते हो और वो वस्तु गति करने लग जाए, तो पहली चीज तो वो कहलाता है गतिक घर्षण। भाई यहाँ से जब इस वस्तु पर आपने बल लगाया और वस्तु ने गति करी, तो ये ग-, ये घर्षण बल क्या कहलाया? गतिक घर्षण। क्या कहलाया? गतिक घर्षण। अब गतिक घर्षण दो प्रकार का हो सकता है, एक तो सर्पी घर्षण जिसको आप खिसका कर कर सकते हो, और एक पहिए लगाकर यानी लोटनी घर्षण। तो अब आगे अपन यही पढ़ेंगे कि घर्षण के प्रकार कितने होते हैं, यानी फ्रिक्शन फोर्स जो है वो कितने प्रकार का होता है। एक होता है स्थितिक घर्षण बल जो वस्तु की स्थिति में परिवर्तन लाने ही नहीं देगा, और एक होगा वो बल जहां से वस्तु गति करना प्रारंभ कर देगी, वो गति का घर्षण बल कहलाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं घर्षण के प्रकार या फ्रिक्शन फोर्स के टाइप्स, ठीक है। तो घर्षण के प्रकार, घर्षण के प्रकार, types of, types of friction, types of friction, ठीक है। तो घर्षण के प्रकार या टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन की हम बात करें, चलिए तो इसमें सबसे पहले बात करते हैं हम स्थैतिक घर्षण बल की। किसकी बात करेंगे? स्थैतिक घर्षण बल या स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स। स्थैतिक घर्षण बल, स्थैतिक घर्षण बल यानी statics, static friction, static friction force, ठीक है। स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स की हम बात करें तो भाई इसमें सबसे पहली चीज़ कि जैसे कि जब वस्तु पर, जब वस्तु पर हम बल लगाए और तथा वस्तु में गति ही ना हो करे या वस्तु गति, वस्तु में गति ही नहीं हो, तो उस समय सतह तथा वस्तु के संपर्क बिंदु पर जो बल उसकी विपरीत दिशा में काम कर रहा है वो कहलाता है स्थितिक घर्षण बल, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं कि जब वस्तु पर, जब वस्तु पर कोई बाह्य बल लगाया जाए, जब वस्तु पर कोई बाह्य बल लगाया जाए लगाया जाए, परंतु परंतु वस्तु वस्तु फिर भी फिर भी गति ना करे, परंतु वस्तु फिर भी गति ना करे तो उस समय तो उस समय सतह सतह वस्तु सतह वस्तु के संपर्क बिंदु पर, सतह वस्तु के संपर्क बिंदु पर, संपर्क बिंदु पर विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में एक बल, विपरीत दिशा में एक बल कार्य करता है, एक बल कार्य करता है, मतलब जो वस्तु की स्थिति में परिवर्तन नहीं आने देगा, है ना, वो ही बल कार्य करता है करता है, वह कहलाता है, वह स्थितिक स्थितिक यानी स्टेटिक, स्थितिक घर्षण स्थितिक घर्षण, static force, static force, static friction force, ठीक है, स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स कहलाएगा, static friction force, static friction force कहलाता है, स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स कहलाता है, ठीक है। चलिए फॉर एग्जाम्पल, अगर एग्जाम्पल की बात करें तो लाइक जैसे कि ये एक वस्तु है जो कि इस सतह पे है और आपके द्वारा इस तरफ से बल लगाया जा रहा है। बल लगाने पर भी जब ये वस्तु गति नहीं कर रही है, फ्रिक्शन बल कहाँ पे काम करेगा भाई, यहाँ पर, और यहाँ पर कौन सा फ्रिक्शन बल काम करेगा, स्थैतिक घर्षण बल। कौन सा भाई, स्थैतिक घर्षण बल, ठीक है। यानी कि लगाए गए बल का मान स्थैतिक घर्षण के बल के मान से क्या होगा, कम होगा, तो ऐसे में वस्तु गति करेगी नहीं, नहीं गति करेगी। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि जब बल लगाने पर भी, बल लगाने पर भी गति ना हो तो इस समय स्थैतिक घर्षण बल कार्य करता है, ठीक है। चलिए अब इसके अलावा हम बात करते हैं कि गतिक घर्षण बल क्या है, काइनेटिक फ्रिक्शन फोर्स क्या होता है। गतिक घर्षण बल या काइनेटिक फ्रिक्शन फोर्स की बात करें तो ऐसी स्थिति जब वस्तु गति करने लग जाए ना, बल लगाने पर घर्षण बल का मान कम हो जाए और वस्तु स्थिति करने लग जाए तो उसको हम कहते हैं गतिक घर्षण बल, काइनेटिक फ्रिक्शन फोर्स, ठीक है। तो नेक्स्ट लिखते हैं गतिक घर्षण बल, गतिक घर्षण बल, काइनेटिक्स Kinetics friction force, kinetic friction force या गतिक घर्षण बल। तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि जब जब हमारे द्वारा या जब किसी भी वस्तु पर कोई बाह्य बल लगता है, है ना, तो जब जब किसी वस्तु पर जब किसी वस्तु पर बाह्य बल बाह्य बल लगाया जाए लगाया जाए तथा तथा वस्तु गति करने लगे, वस्तु गति करने लगे तो उस समय उस समय सतह वे सतह वे वस्तु के वस्तु के संपर्क बिंदु पर, सतह वे वस्तु के संपर्क बिंदु पर विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में एक बल कार्य करता है, एक बल कार्य करता है, जिसे गतिक घर्षण बल, गतिक घर्षण बल, काइनेटिक फोर्स, गतिक घर्षण बल या kinetic friction force, kinetic friction force कहते हैं, काइनेटिक फ्रिक्शन फोर्स कहते हैं। ठीक है, यानी कि ये जो वस्तु थी, अब इस वस्तु पर जब आपके द्वारा इधर से फोर्स लगाया गया, बल लगाया गया और इस बल का मान अधिक था किसके मान से, गतिक घर्षण बल के, यानी आपने जो भी बल लगाया, कितने भी, मान लो हो सकता है पाँच न्यूटन का लगाया, मान लो हो सकता है दस न्यूटन का लगाया, पर बल लगाया तो उस समय जो है फ्रिक्शन बल काम कर रहा है यहाँ विपरीत दिशा में, और ये फ्रिक्शन बल का मान जो है कम होने के कारण यहाँ फ्रिक्शन बल का मान कम हो जाएगा और वस्तु क्या कर जाएगी, गति कर जाएगी। तो यहाँ जो बल काम करा वो बल कौन सा है भाई, यहाँ बल करा गतिक घर्षण बल। ठीक है, अब देखो गतिक घर्षण बल समझ में आ गया। अब गतिक घर्षण बल भी होता है दो प्रकार का, एक होता है सर्पी घर्षण और एक होता है लोटनिक घर्षण। यानी कोई भी वस्तु है उसको जब आप गति करवा रहे हो तो दो ही तरीके से आप वस्तु को गति करवा सकते हैं, या तो वस्तु को बल लगाकर खिसका कर आप गति कर सकते हो। तो जब आप किसी भी वस्तु को, किसी भी वस्तु की गति जब खिसकाने से हो रही है, खिसकाकर अगर आप उस पर गति करवा रहे हो तो यहाँ लगने वाला फ्रिक्शन फोर्स जो है वो क्या कहलाएगा, गतिक घर्षण बल। और गतिक घर्षण बल भी कौन सा, सर्पी, सर्पी घर्षण बल है ना। गतिक घर्षण बल, गतिक घर्षण बल, और ये कौन सा बल है भाई? सर्पी घर्षण बल, ठीक है, सर्पी घर्षण। चलिए, और अगर वस्तु को आप खिसका कर नहीं, उसके नीचे पहिए लगाकर, यानी उसको उसकी गति लोटनी गति में परिवर्तित करके आप कर रहे हो, या इस वस्तु के नीचे अगर आप पहिए लगा दो तो यहाँ से क्या होगा, गति भी जल्दी से हो जाएगी, वस्तु जल्दी से आगे खिसकेगी। तो यहाँ पर जो फ्रिक्शन फोर्स काम कर रहा है, पहली बात तो वस्तु में गति हो रही है, गति हो रही है तो इसका मतलब गतिक घर्षण बल तो काम कर रहा है। और गतिक घर्षण बल में ये वस्तु गति किसके कारण कर पा रही है, ये वस्तु गति कर पा रही है, ये पहिए जो हमने लगाए हैं, यानी यहाँ हमने लोटनी गति करवाई है, तो लोटनी घर्षण बल यहाँ पे काम करेगा। तो गतिक घर्षण का दूसरा रूप क्या हो गया, लोटनिक घर्षण। क्या हो गया भाई, लोटनिक घर्षण, ठीक है। तो गतिक घर्षण बल याद रखना दो प्रकार के होते हैं, सर्पी घर्षण बल और लोटनी घर्षण बल। चलिए, इसके अलावा भी अब ध्यान से एक चीज समझना कि मैं अगर आपसे पूछूं कि हमने तीन कंडीशन देखी। पहली कंडीशन जब आपने बल लगाया और वस्तु खिसकी ही नहीं, तो वो था स्थिति घर्षण बल। फिर दूसरी कंडीशन ऐसे आई कि आपने थोड़ा और बल लगाया और वस्तु खिसकना प्रारंभ हुई, ठीक है। और फिर तीसरी कंडीशन ऐसे आई कि आपने बल लगाया और वस्तु में गति हो गई। तो यहाँ पर आगे जो हम बात करेंगे, एक बल और होता है जिसका नाम है सीमांत घर्षण, जिसको हम कहते हैं लिमिटिंग फ्रिक्शन, ठीक है। सीमांत घर्षण या लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है, इसको समझ अभी लेते हैं, बाकी इसको लिखेंगे अपन कल की क्लास में, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में। देखो जैसे ये वस्तु है, अब ये वस्तु है, इस वस्तु पे तीन बल काम करेंगे। पहला बल क्या था कि जब आपने बल लगाया और वस्तु का घर्षण बल अधिक होने के कारण वस्तु की गति में कोई परिवर्तन हुआ ही नहीं, तो जब वस्तु की गति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ तो यानी यहाँ पर काम कौन सा करा भाई, स्थिति घर्षण। कौन सा बल, स्थिति घर्षण बल। जब वस्तु गति नहीं कर रही है तो स्थिति घर्षण बल काम कर रही है। अब आप क्या करेंगे, थोड़ा और बल लगाएंगे। तो ध्यान से सुनना कि इस स्थिति घर्षण बल वाली स्थिति से वस्तु अब गति करने वाली स्थिति में जाने वाली है, तो वो एक पॉइंट, वो एक छोटा बिंदु जहां से वस्तु गति करना प्रारंभ करेगी, वहां पर भी एक बल काम करेगा। सपोज कीजिए कि आपने बल लगाया और अब वस्तु खिसकना प्रारंभ हो रही है ना, चलो अब इस बल को इस तरीके से इस तरह लगा दो, इधर से आप बल लगा रहे हो, पहले तो वस्तु की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा था, तो यहाँ पर स्थिति घर्षण बल काम कर रहा था। अब एक पॉइंट ऐसा आया कि वस्तु गति करने वाली अवस्था में जा रही है ना, तो वो पॉइंट जहां पर कि वस्तु गति करने की अवस्था प्रारंभ कर रही है, वहां पर एक बल काम करेगा जिसको हम कहेंगे सीमांत घर्षण। क्या कहेंगे, सीमांत घर्षण, ठीक है। और जब ये सीमांत घर्षण लग जाएगा और उसके बाद में वस्तु पर कार्य करेगा गतिक घर्षण बल, और वस्तु क्या करेगी, आगे की ओर गति करेगी। यानी मैं कह सकती हूँ कि स्थैतिक घर्षण और गतिक घर्षण के बीच में एक बल कार्य करता है, और वो बल कौन सा है भाई, सीमांत घर्षण।
ठीक है, सीमांत घर्षण को ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि जो स्थिर वस्तु थी और उस स्थिर वस्तु में जब आपने गति करवाई तो स्थिर अवस्था से निकलकर जब वस्तु गतिक अवस्था में जा रही है तो वो बीच वाला जो पॉइंट है वहां पर जो बल काम कर रहा है वो कहलाता है सीमांत घर्षण। ठीक है, इसको मार्जिनल फ्रिक्शन भी कह सकते हैं, लिमिटिंग फ्रिक्शन भी कह सकते हैं, और इसके बारे में जो है हम हमारी नेक्स्ट क्लास में और अच्छे से डिटेल से चर्चा करेंगे। तो फ्रिक्शन के मतलब जो ये फ्रिक्शन फोर्स हम पढ़ रहे हैं इसके बारे में हम अगली क्लास में थोड़ा और डिटेल से पढ़ेंगे, बल के बाकी बचे हुए प्रकार भी हम अगली क्लास में देखेंगे। तो बस ऐसे ही पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, बने रहिए वेदांत क्लासेस के साथ में। मिलते हैं हम हमारी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू।